पर लगेगी रोक 230 याजकाओं पर एक साथ सुनवाई करने जा रहा है सुप्रीम कोर्ट नागरिक्ता संसोधन कानून पर रोक लगाने की मांग वाली 230 याजकाओं पर आज सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करने जा रहा है हाल ही में कि इन सरकार ने CAA को लागू कर दिया है इसके बाद विपक्ष और अन्यकाई संगठन सरकार पर हमलावर हैं उनका कहना है कि ये कानून मुसल्मानों के साथ पक्ष पात्मून है इसके लावा ये समिधान के मूल से धानतों के खिलाफ हैं CGI के अद्रक्षता में जस्टिस जेवी पार दिवाला और मनुज मिश्रा की बेंच के सामने इन याजकाउं पर सुनवाई की अपील की गई है इंडियन यूनियर मुसलिम लीग आई यू एमल की तरफ से सीनर एडवोकेट कपिल सिब्बल ने सुप्रिम कोर्ट से कहा था क एक बार जब सरनारती हिंदों को नागरिक्ता मिल जाएगी तो इसे वापस नहीं लिया जा सकेगा इसलिए बामले के अजेंट सुनवाई की जरूत है आपको बता दे कि नागरिक्ता संसोधन विधयक 2019 में संसत में पास हो गया था और कानून भी बन गया था इस कानून के पाकिस्तान अफगानिस्तान और बंगलादेश से 31 दिसमर 2014 से पहले भारत आये वहां केल्प संखिक सरनारतियों को फास्ट ट्रेक्ट तरीके से नागरिक्ता दी जाएगी सरकार ने इसके लिए पोर्डल भी शुरू कर दिया है इस कानून के तहत गैर मुसलिम यानि हिंद पर रोक लगा दिनी चाहिए इसमें मुसलिम संदाय के खिलाफ किसी तरह की कारवाई ना करने की मांग की गई थी आई यू एमल के लावाद डी वाई एपाई कॉंग्रेस के देवपरत साइका अब्दुल खालिक और असुदिन ओवेसी ने भी सुप्रिम कोर्ट में याच पर सुनवाई पेंडिंग हैं सीजी आई ने कहा था कि मंगलवार को 190 से ज़्यादा केसों पर सुनवाई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कलाव वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नमबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं